StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
ऑयल का जो दर्जा ट्वेंटियथ सेंचुरी में था वो दर्जा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में डेटा का है। क्या आप जानते हैं क्यों? उसका कारण है इन दोनों में पाए जाने वाली सिमिलैरिटीज। अगर हम सिमिलैरिटीज की बात करें तो सबसे पहले ये दोनों ही हमें क्रूड फॉर्म में मिलते हैं और इन दोनों को इस्तेमाल करने के लिए हमें इन्हें रिफाइन करना पड़ता है। दूसरा ये कि 20वीं सदी में ऑयल भी कुछ चुनिंदा कंट्रीज द्वारा ही कंट्रोल किया जाता था, एग्जाम्पल के तौर पे मिडिल ईस्टर्न नेशंस। और आज की डेट में डेटा भी कुछ चुनिंदे मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट्स द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है, या जैसे कि Apple, Microsoft etcetera. And you also be surprise to know कि ये जो बड़ी कंपनीज हैं डेटा कंट्रोल करने वाली, इनका रेवेन्यू बहुत से बड़े देशों की जीडीपी से भी अधिक है। तीसरा ये है कि ऑयल ने पहले की इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस में एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर का काम करा है, एंड वही पिलर का काम डेटा फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि एआई और इंटरनेट ऑफ थिंग्स में कर रहा है। डेटा की बढ़ती हुई इंपॉर्टेंस को देखकर एक गूगल एथिसिस्ट ने यहां तक बोला है कि अगर आप डेटा के जरिए लोगों के मेन्यू को कंट्रोल कर पाए तो उससे आप लोगों की चॉइस को कंट्रोल कर लोगे, और अगर आपने लोगों की चॉइस को कंट्रोल कर लिया तो चॉइस को कंट्रोल करते हुए आप उनके बिहेवियर को कंट्रोल करोगे और उससे आप उनसे कुछ भी करवा पाओगे। और यही डिलेमा था सर भारतीय गवर्नमेंट के सामने कि डेटा जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में दो धारी तलवार की तरह उभर कर आ रहा है, इससे देश के लोगों की भलाई के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि आप आरोग्य सेतु ऐप का एग्जाम्पल ले लीजिए, जिनसे कोविड के टाइम पर हमें कोविड के पेशेंट हमसे कितनी दूरी पर हैं इन सबका पता चलता था, and that was only possible because of data. और दूसरा, इससे लोगों को, लोगों के बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए भी यूज किया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप कोई भी ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर कुछ खरीदने जाते हो, वहां जो आइटम्स आपको शो करी जाएंगी वह कुछ इस प्रकार से उनके पॉजिटिव्स और नेगेटिव बताकर किया गया होगा, जिससे आप वही चीज खरीदेंगे जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट्स आपसे खरीदवाना चाहते हैं। इसके सबसे फेमस या इजी एग्जांपल ऑफलाइन मोड में अगर हम देखें, जो आपने सबने एक्सपीरियंस किया गया होगा, वो है सर नजिंग इफेक्ट जो एयरपोर्ट्स पे पाया जाता है। आप सबने एयरपोर्ट्स ऐसे देखे होंगे, but have you ever wondered कि why airport people they call you two, two and half hours prior to your flight, दो ढाई घंटे पहले ही बुला लेते हैं। And then finally the place from where you have a security checkup to the place जहां जाकर आप बसेस में बोर्ड करके प्लेन की तरफ बढ़ते हो, उनमें कम से कम 800 मीटर से 1 किलोमीटर तक का डिस्टेंस होता है, एंड वो डिस्टेंस सीधा भी नहीं, जिगजैग होता है। एंड सारे रास्ते में आपको लग्जूरियस ब्रांड्स के शोरूम्स दिखेंगे, अच्छे अच्छे खाने पीने वाले शॉप्स दिखेंगे। क्यों? इसका रीजन है सर, जब आप एयरपोर्ट पे जाते हो तो वहां पे इंटरनेट कनेक्टिविटी बिल्कुल मिनिमल होती है। अभी आप पहुंच गए दो ढाई घंटे पहले, पहुंच के करोगे क्या? So will end up doing the leisure shopping. आपको लगेगा चार बंदे ले रहे हैं, फ्री में बैठा करूं भी क्या, चलो लेके देख लेते हैं। So this is how these multinational corporates are modifying your mind. ये प्रॉब्लम है।
तो इस प्रॉब्लम के कंटेक्स्ट में जानते हैं कि क्या है गवर्नमेंट द्वारा लाया गया digital personal data protection act, जो इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के लिए लाया गया है। My name is GS Gill and I welcome you all to the StudyIQ education platform. सबसे पहले बिल को जानने के लिए उसकी टाइमलाइन को देखते हैं। बिल की टाइमलाइन की अगर बात करें तो साल 2017 में कर्नाटक हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज के एस पुट्टास्वामी ने आधार प्रोजेक्ट को चैलेंज किया। He is Puttaswamy, if you have not seen him ever. इसके रिस्पांस में हमारे सुप्रीम कोर्ट के 9 जज बेंच ने राइट टू प्राइवेसी को भारत के सिटीजन्स का फंडामेंटल राइट बताया एंड इसी के चलते भारतीय गवर्नमेंट ने सिटीजन्स, भारतीय सिटीजन्स को प्राइवेसी उनकी राइट दिलवाने के लिए जस्टिस बी एन श्री कृष्णा के अंडर एक कमेटी बनाई, जिसको भारत के Data Protection के मुद्दों को एग्जामिन करने का टास्क दिया गया। टाइमलाइन में आगे बढ़े तो जुलाई 2018 में इसी कमेटी ने एक ड्राफ्ट बिल प्रेजेंट किया जिसका नाम था Personal Data Protection bill, यानी कि पीडीपी बिल। उसके बाद आगे बढ़े तो दिसंबर 2019 में इस बिल को पार्लियामेंट ने एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के सामने रखा ताकि वो इसे रिव्यू कर पाए। जेपीसी ने जैसे ही इसको रिव्यू करा तो उसने इसमें करीब 80 के करीब चेंजेस पेश करे, जिन्हें ध्यान में रखते हुए दिसंबर 2021 में जेपीसी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली एक Data Protection law जिसका एक नया वर्जन था वो निकाला जाता है और उसे नाम दिया जाता है सर Data Protection bill का। फिर अगस्त 2022 में कुछ कारणों के चलते फिर से इस बिल को वापस ले लेती है गवर्नमेंट एंड उसके बाद सर फाइनली नवंबर 2022 में माइटी यानी कि ministry of electronics and information technology एक ड्राफ्ट डीपीडीपी यानी कि digital personal data protection bill निकालती है और वो लोगों को, लोगों के समक्ष रखा जाता है ताकि उनके विचार जान सके। इसी के चलते फिफ्थ ऑफ जुलाई 2023 को यूनियन कैबिनेट इस बिल को अप्रूवल देती है और फाइनली अभी रिसेंटली 11 अगस्त को पार्लियामेंट भी इसे अपना अप्रूवल देता है and same day president Draupadi Murmu ji से असेंट देकर भारत का पहला digital Data को प्रोटेक्ट करने का एक्ट लेके आते हैं। उसके बाद बिल को समझने के लिए हमें अलग-अलग तरह के जो डेटा हैं और जो टर्मिनोलॉजीज इस बिल में इस्तेमाल करी गई हैं उन्हें समझना होगा। अगर हम टाइप्स ऑफ डेटा जो इस बिल में मेंशन है उनकी बात करें तो डेटा में सबसे पहली क्लासिफिकेशन आती है सर digital Data की। Digital Data आपकी वो इंफॉर्मेशन या स्टैटिस्टिक्स हैं जो कि आप डिजिटली अपने लैपटॉप, मोबाइल या कंप्यूटर्स में स्टोर करके रखते हैं। It is as simple as that sir. कोई ऑफलाइन डेटा आपने उसको डिजिटलाइज करके लैपटॉप में रखा, इट इज digital Data. फिर आता है sir second, that is your personal data. Personal data वो डेटा कहलाता है जिससे आपकी अपनी आइडेंटिटी रिवील हो सके, जैसे कि आपका नाम, आपका नंबर, आपकी बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन, आपके फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स, यहां तक कि आपके हेल्थ रिकॉर्ड्स भी सर।
उसके बाद सर थर्ड कैटेगरी आती है सर अपनी नॉन Personal Data की। ये वो डेटा है जिसे जनरेट तो आप लोग ही करते हैं, लेकिन इसको जनरेट करने वाले की आइडेंटिटी कभी रिवील नहीं हो पाती। तो क्या आप सोच पा रहे हैं ऐसा डेटा जिसे आप ही जनरेट करते हो लेकिन फिर भी उसमें आपका नाम नहीं आता। इसके अगर प्रमुख एग्जाम्पल की बात करें ना तो वो है सर जीपीएस के जरिए ट्रैफिक का डेटा। जैसे गूगल मैप्स यूज करते वक्त आप कहीं येलो कलर कहीं ग्रीन कलर देखते हो जो कि रोड्स के ऊपर ट्रैफिक की डेंसिटी को सिग्निफाई करता है। वो डेटा आप और आपके साथ की दूसरी गाड़ियां जो उसी रोड पर मौजूद हैं अपने जीपीएस के जरिए जनरेट कर रही हैं, लेकिन डेटा किसी के नाम से आपको शो नहीं होता, तो इसे कहते हैं सर नॉन Personal Data. इसके बाद सर फोर्थ कैटेगरी आती है क्रिटिकल डेटा की। इसमें वो डेटा क्लासिफाई किया जाता है जो किसी देश के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ रिलेटेड हो। भारत की अगर बात करें तो भारत के आर्मी रिलेटेड डेटा, भारत का डिफेंस रिलेटेड डेटा एंड यहां तक कि भारत का न्यूक्लियर रिलेटेड डेटा भी इस कैटेगरी में आता है। डेटा की टाइप जानने के बाद हम बढ़ते हैं इस एक्ट में दी गई टर्मिनोलॉजीज की तरफ। सबसे पहले टर्मिनोलॉजी है sir data principal. Data principal इस एक्ट के अकॉर्डिंग वो इंडिविजुअल है जो डेटा को जनरेट करता है, यानी कि आप लोग। दूसरी टर्मिनोलॉजी है डेटा फिड्यूशरी। ये वो इंडिविजुअल या एंटिटी है जो किसी के द्वारा जनरेट किया गया डेटा उसको स्टोर करेगी या उसको प्रोसेस करेगी। जैसे कि बड़ी कंपनीज एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, व्हाट्सएप, आप डेटा व्हाट्सएप पे डालते हो, वो प्रोसेस करता है। तीसरी कैटेगरी है सर डेटा सोवरेनिटी की, जिसका मतलब है कि जो डेटा जिस पर्टिकुलर टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में जनरेट हुआ है उसे वही के लॉज के अकॉर्डिंग डील करना। WhatsApp is in India as well as USA, लेकिन व्हाट्सएप का Indian data has to adhere to the norms of India. और चौथा एंड लास्ट है सर डेटा लोकलाइजेशन, जिसका मतलब है कि भारत में जनरेट हुए डेटा को इंटरनेशनल कंपनीज भारत में ही अपने सर्वर्स बना के उसमें स्टोर रखेंगे। ये डेटा एमएनसीज अपने दूसरे देशों के सर्वर्स में स्टोर नहीं कर सकती हैं sir. That is what you mean by data localization. ये सब समझने के बाद चलिए अभी बात करते हैं इस बिल के की फीचर्स की, या इस एक्ट के अभी तो की फीचर्स की। सबसे पहला एस्पेक्ट है सर एप्लीकेबिलिटी का, किस पे लागू होगा ये एक्ट। एप्लीकेबिलिटी में भी आगे दो पहलू हैं सर। पहला है सर प्लेस का। प्लेस के बारे में अगर बात करें तो ये कहा गया है कि इंडिया में कलेक्ट करे जाने वाले digital Data के ऊपर तो ये लॉ अप्लाई होगा, फिर चाहे वो डेटा ऑनलाइन में ही कलेक्ट करा गया हो या वो डेटा पहले ऑफलाइन में कलेक्ट करके बाद में उसे डिजिटाइज कर दिया गया हो, तो ये लॉ, ये एक्ट अप्लाई होगा। दूसरा ये भी बोला गया है कि इंडिया के बाहर कलेक्ट किए जाने वाले Personal Data को भी ये एक्ट कवर करेगा, और उसमें एक कंडीशन है। कंडीशन ये है कि उस डेटा को इंडिया में ही गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करने के इरादे से अगर कलेक्ट किया गया हो तब ही ये लॉ अप्लाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा।
सेकेंड एस्पेक्ट इस बिल में है सर कंसेंट का। इसमें यह प्रावधान है कि अगर आपको किसी का कोई भी Personal Data प्रोसेस करना है, यानी कंपनीज को, तो इस लॉ के अकॉर्डिंग कंपनीज वो सिर्फ एक लॉफुल पर्पस के लिए ही कर सकती हैं। दूसरा, जिस इंडिविजुअल का डेटा है वो उससे कंसेंट लेकर ही प्रोसेस होगा। एंड तीसरा सर, अगर 18 साल से कम आयु वाले इंडिविजुअल्स का कंसेंट लेना है तो वो कंसेंट उनके पेरेंट्स या उनके लीगल गार्डियन से ही कंपनीज ले सकेंगी। एंड लास्टली, अगर किसी ने कंसेंट दे दिया है बट कुछ वक्त बाद किसी भी कारणों की वजह से वो इंडिविजुअल अपना कंसेंट विड्रॉ करना चाहता है, यानी कि वापस लेना चाहता है, तो वह ऐसा भी कर सकता है, इस एक्ट के अंदर उसका भी प्रावधान है। तीसरा एस्पेक्ट में सर डेटा प्रिंसिपल यानी कि आपकी राइट्स के बारे में बताया गया है। डेटा प्रिंसिपल, अगर आपकी हम राइट्स की बात करें तो सबसे पहले आप अपने Personal Data की प्रोसेसिंग की इंफॉर्मेशन कभी भी डेटा फिड्यूशरी से डिमांड कर सकते हो। मान लीजिए आपने दिया उसको data and then you want कि भाई क्या स्टेटस है मेरी प्रोसेसिंग का, you can know it at any time. दूसरा यह है कि आप कभी भी अपने डेटा में करेक्शन या उसे कंप्लीटली इरेज भी करवा सकते हो डाटा फिड्यूशरी से, यह भी प्रावधान है। तीसरा, इसमें यह प्रावधान भी रखा गया है कि अगर आपकी डेथ के बाद जैसे आप बाकी फिजिकल असेट्स में किसी को अपना नॉमिनी डिक्लेयर कर देते हो कि आपकी डेथ के बाद he will have the right to take decisions on your behalf on this particular property, उसी तरह से अब आप अपने डेटा के लिए भी नॉमिनी डिक्लेयर कर पाओगे, तो उसका प्रावधान भी इस एक्ट में है। फोर्थ, अभी डेटा प्रिंसिपल के लिए एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर का प्रावधान भी इस बिल ने लाके रख दिया है, तो आप अपनी ग्रीवेंसेस एड्रेस भी करवा पाओगे। तो ये थी आपकी राइट्स। चौथे एस्पेक्ट में सर डेटा प्रिंसिपल यानी कि आपकी ड्यूटीज बताई गई है, what they expect from you. सबसे पहले तो जो हमने राइट्स में अभी लास्ट पॉइंट फोर्थ पॉइंट में बोला कि ग्रीवेंस रिड्रेसल का एक प्रोविजन है, तो उसको एक्सरसाइज करते टाइम अगर आप कोई भी फॉल्स या फ्रिवलस कंप्लेंट करवाते हो तो आपके ऊपर फाइन लगेगा। दूसरा, आप जहां पे इंटेंशनली अपने कंसेंट से अपना Personal Data डाटा फिड्यूशरी को दे रहे हो, वहां आप अपने गलत पर्टिकुलर्स या इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते। एंड तीसरा प्रोविजन आपकी ड्यूटीज में यह है कि अगर आप पहले दो प्रोविजंस को वायलेट करते हो तो आपकी पॉकेट में दस हजार रुपए होना चाहिए, मतलब आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी। पांचवें एस्पेक्ट में सर जो डेटा फिड्यूशरीज हैं उनकी ऑब्लिगेशंस यानी कि कंपनीज की ऑब्लिगेशंस की बात करी गई है। सबसे पहले अगर कोई डेटा ब्रीच होता है, डेटा ब्रीच इसका मतलब है कि डेटा की हैकिंग हो जाती है, आपने कंपनी को डेटा दिया, डेटा आपका हैक हो गया, तो उसमें सबसे पहले इन्हें डेटा प्रिंसिपल यानी कि आपको बताना होगा, कंपनी सबसे पहले आपको बताएगी, फिर data protection board of India जो इसी एक्ट के अंदर बनाया गया है हम उसे भी पढ़ेंगे, उसको बताना होगा।
उसके बाद मान लीजिए किसी भी कंपनी ने आपसे किसी पर्पस के लिए आपका डेटा लिया, वो पर्पस कुछ भी एक्स वाई जेड हो सकता है, लेकिन उस पर्पस के सॉल्व होने के बाद उस कंपनी को आपका डेटा इरेज करना होगा एंड दैट इज ऑब्लिगेटरी। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन, वो ये है कि अगर इंडियन गवर्नमेंट खुद ही डेटा फिड्यूशरी है तो उस केस में डेटा प्रिंसिपल यानी कि आप, आपकी जो राइट टू इरेजर है वो आप कभी भी पर्पस सॉल्व होने के बाद भी एक्सरसाइज नहीं कर पाओगे। मतलब इंडियन गवर्नमेंट के कंटेक्स्ट में आप कभी भी अपना डेटा इरेज नहीं करवा पाओगे। सिक्स्थ एस्पेक्ट में क्रॉस बॉर्डर ट्रांसफर की बात करी गई है। ये एस्पेक्ट 2019 वाले बिल का सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म बना था, क्योंकि उस बिल में इसे अनुमति नहीं दी गई थी। तो multinational corporations had a huge hue and cry against this bill. लेकिन डीपीडीपी एक्ट Personal Data को इंडिया के बाहर ट्रांसफर करना भी अलाउ करता है, बस इसमें एक एक्सेप्शन रखी गई है, वो ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन द्वारा जिन भी कंट्रीज को बैन करेगी उनमें डेटा ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। मतलब open to all, but there will be some exceptions put by the Indian government. Seventh aspect में ओवरऑल एग्जम्पशंस की बात करी गई है। एग्जम्पशंस में अगर सबसे पहली बात करें तो अगर किसी ऑफेंस की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इन्वेस्टिगेशन करी जा रही है और उस दौरान डेटा प्रिंसिपल या डेटा फिड्यूशरी की कोई भी राइट्स जो इस एक्ट के जरिए मिलती है उनका वायलेशन होता है, तो वो उसे क्लेम नहीं कर पाएंगे sir, that is an exception. Secondly, central government पांच रीजंस, जिसमें number one is the security of the state और India, second is public order, third is research, fourth is archive and lastly statistical purpose के हवाले से इस एक्ट में किसी भी चीज को एग्जेम्प्ट कर सकती है। एंड एट्थ एस्पेक्ट में एक अपीलेट ट्रिब्यूनल की बात करी गई है। इस एक्ट के अंदर जो अपील्स फाइल होंगी वो एक already existing telecom dispute settlement and appellate नामक ट्रिब्यूनल के पास ही जाएंगी। तो अगर कोई डिस्प्यूट होता है उसके लिए नया ट्रिब्यूनल नहीं बनाया गया, इसी ट्रिब्यूनल के अंदर जाएंगे। उसमें अगर कोई चिल्ड्रन रिलेटेड मैटर है तो उसमें 200 करोड़ तक की पेनल्टी लगेगी। एंड अगर कोई डेटा ब्रीच होता है और उसमें यह पाया जाता है कि डेटा ब्रीच का जो प्रमुख कारण था वो डेटा फिड्यूशरी यानी कि कंपनी द्वारा एडिक्वेट सिक्योरिटी मेजर्स नहीं लिए जाना था, तब वो कंपनी के ऊपर भी 250 करोड़ की पेनल्टी लगा सकता है ये बोर्ड। और लास्टली इस एक्ट में Data Protection बोर्ड का भी प्रावधान है जो भी फाइन लगा रहा था। अगर हम Data Protection बोर्ड की बात करें तो इस बोर्ड को सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाया जाएगा और ये बोर्ड सबसे पहले तो मॉनिटरिंग का काम देखेगा, monitoring and implementation of this act all over India. दूसरा, ये डेटा फिड्यूशरीज यानी कि कंपनीज और डेटा प्रिंसिपल्स यानी कि आप, आपके ऊपर पेनल्टीज लगाने का काम करेगा, जो हमने ऊपर देखा दस हजार रुपए, दो सौ करोड़, ढाई सौ crore. And lastly data breach के इवेंट में मान लीजिए डेटा हैक हो गया, ये डेटा फिड्यूशरीज की हेल्प भी करेगा उसमें क्यूरेटिव मेजर्स लेने के लिए।
तो ये है इसकी प्रोविजंस। प्रोविजंस जानने के बाद सर हम बढ़ते हैं बिल की सिग्निफिकेंस की ओर। बिल की सिग्निफिकेंस की बात करें तो सबसे पहले ये भारतीय सिटीजन्स को उनकी राइट टू प्राइवेसी, जो कि 2017 में सुप्रीम कोर्ट के नाइन जज बेंच ने पुट्टास्वामी केस के अंदर फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 21 बताया था, उसको दिलाने में मदद करेगा। दूसरा, बहुत सारे डेटा ब्रीच के जो अभी अभी हमारे सामने इंसिडेंट्स आ रहे थे अभी रिसेंटली, जैसे एम्स में the highest medical institute of India में डेटा ब्रीच हो गया, हेल्थ रिलेटेड वो भी। फिर कोविन पोर्टल का किस्सा आया जिसमें वैक्सीनेटेड यूजर्स की जो इंफॉर्मेशन टेलीग्राम पे लीक करी गई थी वो सारी इंफॉर्मेशन लीक हो गई थी। एंड लास्टली 2014 में जो कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल था, तो इन जैसे इंसिडेंट्स को भी कर्ब करने में ये एक्ट हमारी मदद करेगा सर। एंड लास्टली इस एक्ट को ले, एक्ट को लाकर Bharat United Nations Conference on Trade and Development के अकॉर्डिंग उन एक सौ सैंतीस मुल्कों में शामिल हो जाएगा जिनके पास अपने Data Protection लेजिस्लेशंस हैं। तो ये थी सर इस एक्ट की सिग्निफिकेंस। लेकिन every coin has two sides. Significance के बाद इस एक्ट के कुछ चैलेंजेस भी होंगे। तो अगर चैलेंजेस की हम बात करें तो सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट जो एग्जम्पशंस प्रोवाइड कर सकती है इस एक्ट में, उससे इंडिविजुअल की right to privacy under article 21 violate होगी सर। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने पुट्टास्वामी जजमेंट 2017 में एक प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी का रेफरेंस दिया था, जिसका मतलब है कि किसी भी इंडिविजुअल की राइट टू प्राइवेसी को अगर गवर्नमेंट ने इन्फ्रिंज करना है तो जो प्राइवेसी का वायलेशन है इंडिविजुअल की वो सिर्फ उतना ही होना चाहिए जितना गवर्नमेंट को अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए चाहिए। लेकिन इस एक्ट में गवर्नमेंट को जो एग्जम्पशंस दी गई हैं वो डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी के अगेंस्ट हैं सर। तीसरा है सर, गवर्नमेंट जो डेटा इकट्ठा करेगी, क्योंकि राइट टू इरेजर तो है नहीं, उसके लिए इंडिविजुअल के पास मतलब किसी भी कंटेक्स्ट में राइट टू इरेजर नहीं होगा, तो उससे ये डेटा का इस्तेमाल करके गवर्नमेंट कभी भी 360 डिग्री सर्वेलेंस क्रिएट कर सकती है फ्यूचर में, तो इसका भी खतरा है। फोर्थली, इसमें right to data portability and right to be forgotten का एक्सप्लिसिट प्रावधान शामिल नहीं किया गया है। एंड इसलिए चैलेंज है क्योंकि ये जो दो रीजन, दो, दो पॉइंट्स हैं, ये जेपीसी की रिकमेंडेशंस में प्रमुख रिकमेंडेशंस थी। फिफ्थली, अगर क्रॉस बॉर्डर डेटा की ट्रांसफर करें, ट्रांसफर की बात करें तो ये एक्ट कहता है कि डेटा ट्रांसफर सभी कंट्रीज में अलाउड है with the exception of those जो गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन के जरिए बैन करेगी। इसको अगर दूसरे तरीके से समझें तो डेटा सब कंट्रीज में ट्रांसफर किया जा सकता है and that also without any restrictions. इस प्रोविजन के चलते हुए कोई भी प्रोटेक्शन मेजर नहीं रहेगा जिससे इंडिया के बाहर भारतीयों के स्टोर किए गए डेटा को डेटा ब्रीचेस से बचाया जा सकेगा। तो प्रोविजन दे दी गई है लेकिन without any protective measures. Sixth मुद्दा है sir independence of data protection board का। सबसे पहले तो इनका जो अपॉइंटमेंट है Data Protection बोर्ड वालों का, उनका टर्म दो साल का रखा गया है और साथ में ही इनको रीअपॉइंटमेंट का स्कोप भी दिया गया है, जिससे इस बोर्ड के मेंबर्स का एग्जीक्यूटिव यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के इन्फ्लुएंस में आना बहुत ज्यादा प्रोबेबल है।
एंड लास्ट इशू सर आता है, वो आता है चिल्ड्रंस का। इसके बाद कंक्लूड करेंगे। चिल्ड्रंस की प्रोविजंस के लिए हमें समझने के लिए हमें बाकी मुल्कों के Data Protection लॉज को समझना जरूरी होगा सर। बाकी नेशंस में अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स की बात करें तो वहां कोई stand alone data protection act नहीं है। वहां पर एक क्लाउड एक्ट है जिसके जरिए बाइलेटरल डेटा ट्रांसफर को हैंडल किया जाता है। और अगर स्पेसिफिकली Data Protection लॉ को देखें तो वो सिर्फ वहां पे हेल्थ सेक्टर में है सर। इसके लिए अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करें तो ईयू की में वहां पर जीडीपीआर के नामक एक लॉ है सर, जो कि आपका प्रीवियस ईयर प्रिलिमिनरी क्वेश्चन भी था। वो जीडीपीआर एक स्टैंड अलोन लॉ है, लॉ है और वो वहां के सिटीजन्स के पक्ष में है। तो भारत का जो मॉडल लॉ है वो, भारत का जो लॉ है वो कुछ यूरोपियन यूनियन के लाइंस के ऊपर है। लास्टली अगर चाइना की बात करें तो वहां गवर्नमेंट फ्रेंडली मॉडल है। चाइना में अभी तो यह भी कहा जाता है कि तीन वॉल्स एग्जिस्ट करती हैं सर, जिनमें पहले हिस्ट्री से संबंध रखती हुई जो आप सबको पता है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है, दूसरी इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ रिलेटेड साउथ चाइना सी के अंदर चाइना एक सैंड वॉल बना रहा है, और लास्टली इंटरनेट के लिए वहां पे ग्रेट फायरवॉल भी है जो हर तरह का गवर्नमेंट क्रिटिसिज्म इंटरनेट से, इंटरनेट पे आने से पहले ही फिल्टर कर देती है। चिल्ड्रन के मामले में इंडियन गवर्नमेंट ने जो एज लिमिट रखी, हमने ऊपर देखा 18 साल की कंसेंट लेने के लिए, वो कुछ चाइनीज मॉडल के ऊपर बेस्ड है। यूएस और ईयू में ये 13 से 16 वर्ष तक की एज रखी गई है और वो भी सब्जेक्ट मैटर के अकॉर्डिंगली वेरी करता है सर। इससे प्रॉब्लम ये आएगी कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में specially after Covid education etcetera के फील्ड में बच्चों को इंटरनेट या डेटा आदि की बहुत जरूरत है, लेकिन अब से 18 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को हर चीज को एक्सेस करने से पहले अपने पेरेंट या गार्डियन का कंसेंट लेना होगा, जिससे उनकी एजुकेशन और दूसरे क्रिएटिव एस्पेक्ट्स की डेवलपमेंट पर फर्क पड़ सकता है। तो ये है सर इस बिल के चैलेंजेस। लास्टली अगर हम इसको कंक्लूड करें तो गवर्नमेंट द्वारा लाया गया ये एक्ट एक अच्छा कदम है। It's a good step forward in this twenty first century, specially in fourth industrial revolution. पर डिजिटल गवर्नेंस के जमाने में सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग Data Protection लॉ लाना ही सफिशिएंट नहीं होगा सर। गवर्नमेंट को इससे जुड़ी हुई और चीजें भी जैसे कि साइबर सिक्योरिटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इन सबको डील करते हुए यूरोपियन यूनियन की लाइंस के ऊपर एक एक्ट लाना होगा। जैसे कि वहां पे डिजिटल सर्विसेज एक्ट है, एआई एक्ट है, डिजिटल मार्केट एक्ट है, तो इन सब, सब पर भी गवर्नमेंट को विचार करना होगा। That is a way forward. तो ये था सर आज की क्लास का एनालिसिस। इसको जानने के बाद आपके क्या विचार हैं इसे लेकर, I would be eagerly waiting to know that. Do mention in the comments below. Thank you for being there. That's all for today's class. See you guys in the next one.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।